साथियों नमस्कार, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की art And craft teacher भर्ती के आज के इस सेशन में आपका स्वागत है। तो साथियों, आप सभी को बहुत ही उत्सुकता से इंतजार है आज की उस हियरिंग का, आज की उस सुनवाई का जो आज 19 तारीख को सोमवार को होनी थी और हो चुकी है। और साथियों, आपको पता है कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने कोर्ट के अंदर एक एप्लीकेशन लगवाई थी जिसकी सुनवाई 9 अप्रैल को हुई थी और उसी 9 अप्रैल की सुनवाई के दौरान साथियों ये 19 अप्रैल की जो डेट दी गई थी, 26 अप्रैल से पहले की जो डेट दी गई थी, वैसे तो 26 अप्रैल को भी डेट है लेकिन उससे पहले 19 अप्रैल को जो डेट दी गई थी, लगता था कि इसी के अंदर काफ़ी कुछ निकल कर आएगा, काफ़ी कुछ सुलझ जाएगा। तो साथियों आज 19 अप्रैल को क्या कुछ हुआ, जितना अभी तक पता है वो सारा का सारा बताने की कोशिश करेंगे, लेकिन साथियों चैनल के साथ बने रहें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करना और साथियों कमेंट करके भी बताया करो कि आपको हमारे सेशन कैसे लगते हैं, हमारे द्वारा दी गई जानकारियाँ कैसी लगती हैं। तो साथियों बिना देर लगाए आज का जो आपका इस सुनवाई के बारे में क्या कुछ रहा, जितना हमें पता है उतना बताने की कोशिश करेंगे। लीजिए आपकी अपडेट करते हैं शुरू अब। तो साथियों ये है माननीय हाईकोर्ट पंजाब एंड हरियाणा की साइट से लिया गया इस Poonam Devi versus state of Haryana and others case की डिटेल, जो कि साथियों आपको पता है कि माननीय हाईकोर्ट के अंदर HSSC द्वारा 9 अप्रैल को एक एप्लीकेशन दायर की गई थी और उसी एप्लीकेशन दायर के हिसाब से 19 अप्रैल की डेट दी गई थी। और साथियों आज वो 19 अप्रैल है जिसकी आज इस केस में सुनवाई हुई और उसी सुनवाई के दौरान हमें साथियों अभी इस केस के अंदर ज़्यादा जानकारी अभी तक प्राप्त नहीं हुई है, लेकिन जो आपके सामने दिखाई देता ये स्क्रीन पर बाईस अप्रैल जो डेट है साथियों, नेक्स्ट डेट 22 अप्रैल दी गई है। तो इसका मतलब आज अभी इसका फैसला कुछ इतना नहीं हो पाया है, सटे टूटा या नहीं टूटा इस पर भी अभी हम नहीं कह सकते, लेकिन साथियों डेट आगे चली गई है। रिजल्ट जिसकी आस लगाए हुए थे सभी साथी कि हो सकता है आज इस केस का निपटारा हो जाए तो फिर रिजल्ट के रास्ते भी निकल आए। वैसे हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने एलिजिबल और नॉन एलिजिबल की जो लिस्ट जारी की थी सवा पाँच सौ पेज की, उससे कुछ ऐसे आसार भी लगते थे कि हो सकता है माननीय हाई कोर्ट उससे संतुष्ट हो जाए और उसी के हिसाब से फिर साथियों सटे हट जाए और रिजल्ट का रास्ता साफ हो जाए। लेकिन सटे का साथियों अभी तक हम कह नहीं सकते कि सटे टूटा या अभी तक बरकरार है। लेकिन साथियों ये स्क्रीन पर आपको दिखाई देता है कि 22 अप्रैल डेट इसकी आ चुकी है। तो 22 अप्रैल इसकी डेट आने से ही साथियों अभी लगता है कि अभी रिजल्ट में आपको इंतज़ार करना पड़ सकता है। लेकिन साथियों हम हर पल की अपडेट drawing teacher भर्ती से, art And craft teacher भर्ती से जुड़ी हुई लेकर आते हैं। लेकिन आपका भी धर्म और कर्म है कि चैनल के साथ प्यार और समर्थन बनाए रखना, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक और शेयर करना, क्योंकि हम बड़ी मेहनत से पल पल का जितना इंतज़ार आप लोगों को है रिजल्ट का, हमें भी उससे कहीं अधिक आपके इस केस के बारे में जानने की उत्सुकता होती है, ताकि हम आप सभी साथियों को इसके बारे में बता सकें। और साथियों जहां तक इसके ऑर्डर की ए, का जजमेंट का और जजमेंट ऑर्डर की बात है तो अभी हमारे पास वो नहीं है। जैसे ही वो आएगा तो उसकी भी हम आपके सामने तभी लेकर आएंगे जैसे ही वो आता है, और उसको पढ़ करके उसमें क्या लिखा है, क्या उसके अंदर अपडेट आई है, वो भी हम नेक्स्ट अपडेट में दे देंगे। लेकिन साथियों अभी तक तो इस केस के अंदर इतना ही बता पाएंगे, लेकिन जुड़े रहना चैनल के साथ, जो भी आएगा वो आपको बता दिया जाएगा। तो आज की इस अपडेट में, अभी की इस अपडेट में इतना ही। जल्द मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।